मूंगफली खाने के इतने ज़बरदस्त फ़ायदे जो कि आपको काजू, बादाम या फिर पिस्ता भी नहीं दे पाएगा। मांस और अंडे से भी दस गुना ज़्यादा ताकतवर होती है मूंगफली। दोस्तों, हर एक व्यक्ति जो स्वस्थ है, उससे अगर आप पूछेंगे कि आपकी सेहत का राज क्या है तो वो आपको मांस, अंडा या फिर ड्राई फ्रूट खाने की सलाह ज़रूर देगा। लेकिन अगर आप मूंगफली को सही तरह से खाने का तरीका जान जाएँगे तो ये आपके लिए मांस या फिर किसी भी ड्राई फ्रूट से कहीं ज़्यादा पौष्टिक रहेगा और आपको ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। मूंगफली को गरीबों का बादाम यूँ ही नहीं कहते हैं। मूंगफली में बादाम से भी कहीं ज़्यादा पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जो कि आपको बादाम में दूर दूर तक नज़र नहीं आएँगे। बस मूंगफली खाने का आपको सही तरीका पता होना चाहिए। दोस्तों, डेढ़ सौ ग्राम अगर आप मांस खाएँगे तो इसमें आपको 19 परसेंट प्रोटीन मिलेगा। वहीं अगर आप 150 ग्राम मूंगफली खाएँगे तो इसमें आपको लगभग 30 परसेंट प्रोटीन मिलेगा। मूंगफली में बहुत से ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि आपको बादाम में नहीं मिलेंगे। ये पौष्टिक चीज़ें आपको मांस या अंडे से मिल जाएँ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मूंगफली आपको कैसे खाना है, किस समय खाना है और क्या है इसको और भी ज़्यादा पौष्टिक बनाने का तरीका, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको दो मुट्ठी मूंगफली लेना है और इसे खाली कटोरी में डाल लेना है। अब इसे हम पानी से भिगोएँगे। पानी आपको इतना लेना है कि मूंगफली इसमें अच्छे से भीग जाए। कमज़ोर शरीर, थकान, आलस, कमज़ोर आँखें, खराब पाचन शक्ति, खून की कमी और कमज़ोर दिमाग के लिए मूंगफली सबसे ज़बरदस्त फूड है, क्योंकि इसमें प्रोटीन, मल्टीविटामिन्स, मल्टी मिनरल्स, बादाम, मांस और अंडे से भी कहीं ज़्यादा मौजूद होते हैं। तो जो लोग मसल्स बनाना चाहते हैं, अपने शरीर को गुड शेप देना चाहते हैं, मजबूत बॉडी बनाना चाहते हैं, उनके लिए ये बेहद ही ज़बरदस्त फूड है। मूंगफली मांस से भी कहीं जल्दी पच जाती है, इसे पचाना बहुत आसान होता है। ये हमारे पाचन शक्ति को भी मजबूत करती है, भूख को बढ़ाती है और शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल को भी दूर करती है। जिन लोगों को गैस बहुत ज़्यादा बनता है, उन लोगों के लिए मूंगफली एक बहुत ही ज़बरदस्त फूड है। मूंगफली खाने से पेट से संबंधित कई बीमारियां दूर होती हैं। सुबह के वक्त नाश्ते में खाई गई दो मुट्ठी भीगी हुई मूंगफली एसिडिटी, कब्ज, भूख ना लगना, ये सारी समस्याओं को दूर करती है, क्योंकि इसमें आयरन और कॉपर भी बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इस वजह से खून की कमी भी मूंगफली खाने वालों को नहीं होती है। जिन लोगों को खून की कमी है, वे लोग नाश्ते में भीगी हुई मूंगफली ज़रूर खाएं। मूंगफली में गुड कोलेस्ट्रॉल एक अच्छी मात्रा में होता है। तो जिन लोगों को जोड़ों के दर्द की समस्या है, जोड़ों से कट-कट की आवाज़ आती है, वे लोग रोज़ाना भीगी हुई मूंगफली ज़रूर खाएं। इससे जोड़ों के दर्द की समस्या, गठिया या फिर आर्थराइटिस रोग में बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। भीगी हुई मूंगफली में विटामिन ए और सी भी बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। ये हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। मूंगफली खाने वाला व्यक्ति बार-बार बीमार नहीं पड़ता है। विटामिन ए की वजह से ये हमारी आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। एक शोध में ये पता चला है कि सप्ताह में सिर्फ पाँच दिन दो मुट्ठी भीगी हुई मूंगफली खाने से हमारी आंखों की रोशनी तेज होती है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड और इसके साथ ही साथ जैसा कि मैंने आपको बताया गुड कोलेस्ट्रॉल इसमें अच्छी मात्रा में होते हैं, तो ये हमारे हार्ट को भी स्वस्थ रखता है। दिल की बीमारी होने का खतरा भीगी हुई मूंगफली खाने वालों के शरीर से दूर ही रहता है। त्वचा पर झुर्रियाँ, डल चेहरा, समय से पहले सफ़ेद बाल, बालों का झड़ना सिर्फ दो मुट्ठी भीगी हुई मूंगफली खाने से दूर हो जाती है। सुबह के वक्त दो मुट्ठी भीगी हुई मूंगफली खाइए, बालों और स्किन से रिलेटेड सभी समस्याएं बहुत ही जल्दी समाप्त होंगी। जो लोग दूध नहीं पीते हैं या फिर जिन लोगों को दूध नहीं पचता है, लैक्टोज इंटॉलरेंस है, वे लोग सुबह के वक्त नाश्ते में भीगी हुई मूंगफली जरूर खाएं। इससे दूध ना पीने वालों के अंदर दूध की कमी पूरी हो जाती है। जो बच्चे दूध नहीं पीते हैं उन बच्चों को अगर आप रोजाना सुबह नाश्ते में एक मुट्ठी मूंगफली खिलाएंगे तो उन्हें दूध से मिलने वाला सभी पोषक तत्व मिल जाएगा। इसके साथ ही जो लोग शुगर या फिर डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उनके लिए मूंगफली बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। मूंगफली शुगर का लेवल कम करती है। दोस्तों चलिए अब हम ये जानते हैं कि आप भीगी हुई मूंगफली को और भी ज़्यादा पौष्टिक कैसे बना सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, रात में सोने से पहले दो मुट्ठी मूंगफली को पानी में भिगो के रख दीजिए। इसी मूंगफली के साथ ही साथ आप एक मुट्ठी किशमिश भी भिगो के रख दीजिए। सुबह उठकर नाश्ते में ये भीगी हुई मूंगफली और किशमिश अच्छी तरीके से चबा चबा करके खाइए। किशमिश के साथ मूंगफली खाने से मूंगफली की ताकत दो गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपको किशमिश ना मिले तो किशमिश की जगह पे आप एक छोटा टुकड़ा गुड़ का भी भीगी हुई मूंगफली के साथ खा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको मूंगफली खाने के बहुत ही ज़बरदस्त फायदे के बारे में बताया। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस मिस ना कर पाएँ। मैं मिलता हूं आपसे कल शाम एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।